Hello Sagittarius, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं आपका दिसंबर मंथ कैसे रहने वाला है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड। और अगर आपको Personal Reading चाहिए तो आपको स्क्रीन पे मेरा Instagram, WhatsApp दोनों शो हो रहा होगा, वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Let's see universe please guide Sagittarius, क्या खास मैसेज है Sagittarius के लिए? Strength, okay, page of pentacles. Sagittarius किसी से टेम्प्ट हो सकते हो, ठीक है। The magician, page of wands, क्या बात है। एक मैच्योरिटी लेवल भी बढ़ता दिखाई दे रहा है आपका दिसंबर मंथ में। मैच्योर हो पर इससे और बेटर, समझ रहा है वो कह रही हूँ। और हो सकता है कि आप काफ़ी हद तक सोचोगे कि मैं कर लूँगा, मैं मुझसे सब हो जाएगा, मैं सब कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, मैं सब कर लूँगा, मुझे भरोसा है मैं कर लूँगा, ठीक है। वो एनर्जीज़ में आप ज़्यादा रहने वाले हो। बॉटम की एनर्जी देख लेते हैं, सेवन ऑफ कप्स, ओके। यहाँ पे भी यही बात कहूँगी कि हो सकता है एक साथ आप कई चीज़ें सीख रहे हो या कई एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो या कई जगह आपका दिमाग लगा है, डिस्ट्रैक्शन भी आपको इस समय पे बहुत ज़्यादा होगा। हो सकता है आप किसी चीज़ पे फोकस रहना तो चाहते हो लेकिन माइंड इधर उधर कई चीज़ों में ज़्यादा भाग रहा है आपका, ठीक है। इमोशनली भी आप कभी-कभी ऐसे हो जा रहे हो, हो सकता है किसी के साथ लव रिलेशनशिप में भी हो और वो कोई पर्सन है जो आपको कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, टेम्प्ट कर रहा है आपको, ठीक। तो ये भी इशू मैं आपके लिए दिसंबर मंथ में देख रही हूँ। मतलब किसी कोई ऐसा इंसान है यहाँ पे जिसका लव एंड करियर दोनों ही है। कुछ ऐसे भी आए होंगे जिनका लव एंड करियर दोनों ही नहीं चल रहा है, ठीक है, ऐसे भी होंगे, बट कुछ ऐसे हैं यहाँ पर, राइट। प्यार में इंसान कंट्रोल कर रहा है, टेम्प्ट कर रहा है और यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैं बहुत डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, अपने करियर पे फोकस नहीं कर पा रहा हूँ। इस तरह की सिचुएशन भी दिसंबर मंथ में आ सकती है। बट मुझे एक जुनून आपके अंदर दिख रहा है कि मुझे पता है मैं कर लूँगा, मुझे पता मुझे करना क्या है, ठीक है। ये एक एनर्जी में आप मुझे दिखाई दे रहे हो और एक लेसन भी आपके लिए है, एक मैच्योरिटी लेवल पे भी आप कूद रहे हो जो पहले आप नहीं करते थे वो दिसंबर मंथ में आप करते दिखाई दे रहे हो कि पहले तो हो सकता है आप उस चीज़ के लिए सीरियस नहीं थे, बट दिसंबर मंथ में आप उस चीज़ के लिए काफ़ी सीरियस हो। प्लस यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है अपने इमोशंस भी उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो, अपनी एनर्जीज भी उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो और उस चीज़ को पाना है बस किसी तरीके से, ठीक है। अब वो आपके लिए आपकी करियर की सक्सेस हो, कोई पर्सन हो लव लाइफ में या जो भी हो, पर आप उस चीज़ के लिए पूरी तरीके से मेहनत करने के लिए तैयार हो, ठीक है। आइए देखते हैं। हम्म, ओके, अथॉरिटी, हम्म, आपको अथॉरिटी बहुत पसंद है। आप नहीं चाहते कोई आपको कंट्रोल करे, पर आप चाहते हो कि आपके कंट्रोल में सब हो। हम्म, और शायद ये हो भी सकता है क्योंकि मैजिशियन का कार्ड आया है। Control, yes, control and authority. Ten ten, ten ten angel number आपके लिए आया है। यूनिवर्स आपसे बात कर रहे हैं। मैनिपुलेशन, वाह क्या बात है। मतलब ये सारे कैरेक्टरिस्टिक ऐसे पर्सन के हैं जो मैनिपुलेशन चाहता है, जो चाहता है कि वो कंट्रोल करे सब कुछ, जो चाहता है कि अथॉरिटी हो। क्या बात है, ये सब आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है December मंथ में। शायद आपकी पर्सनालिटी भी कुछ ऐसी है। निगोशिएशन, ओके, बॉटम की एनर्जी है सिडक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो कार्ड है इसको हम ऐसे रख लेते हैं, ठीक है। तो आपका जो ये कार्ड है, हम्म, हो सकता है आप कोई ऐसी चीज़ भी हो जो खो दो अपने लाइफ में, जिस चीज़ के लिए बहुत निराशा हो। कभी-कभी कहते हैं ना, अ, घायल शेर और भी ज़्यादा खतरनाक होता है। तो मतलब आप शेर तो हो ही, शेर वाली पर्सनालिटी, अथॉरिटी चाहिए, कंट्रोलिंग चाहिए, मैनिपुलेशन चाहिए, अपना काम कैसे निकलवाना है मुझे बहुत अच्छे से आता है, मैं कर लूँगा, ये वाली है। बट कभी-कभी जब कुछ लॉस हो जाता है लाइफ में, कोई चीज़ खो जाती है, छिन जाती है ना, तो बहुत दुख बढ़ता है, तो आप और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाते हो उस समय पर, ठीक है। हम्म, यहाँ पे आप हो सकता है किसी से या किसी चीज़ के लिए नेगोशिएट करो। आप ये कहोगे कि मेरा भी नुकसान ना हो, सामने वाला का नुकसान भी ना हो, इस चीज़ को देखते हुए भी किसी तरह की नेगोशिएशन कर सकते हो। या हो सकता है कोई ऐसा वीक पर्सन आपके सामने आ सकता है, पर आपका दिल इतना बड़ा है कि आप नहीं चाहते उसका भी नुकसान हो, पर अपना फ़ायदा ज़रूर हो, उसका नुकसान ना हो और मेरा फ़ायदा तो हो ज़रूर हो। तो वो चीज़ देखते हुए आप उसको, उसकी कुछ मदद तो कर दोगे, पर पूरी तरीके से नहीं। आप चाहोगे कि वो मेरे कंट्रोल में रहे, ठीक है। इस तरह की सिचुएशन मैं आपके लिए देख पा रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक ऐसी एनर्जी है जिसको बहुत कॉन्फिडेंस है, जो कहीं ना कहीं हल्की सी किंग वाली एनर्जी रख सकता है, और एक एनर्जी ऐसी है जो बहुत भोली भाली, इमेच्योर वाली, ठीक है, ऐसा है। दोनों ही एनर्जी अपने में अलग है, बट सही में मुझे एक कन्वर्जन दिख रहा है कि ये इस एनर्जी से इस एनर्जी में आप टैप इन कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। प्रिंस की एनर्जी से किंग की एनर्जी में आना, ठीक है, या प्रिंस की एनर्जी में कहूँगी या मैजिशियन का कार्ड है, किंग का कार्ड नहीं, तो मैजिशियन की एनर्जी में आना, ठीक है। अपने टैलेंट और स्किल पे वर्क करके उसको और फर्निश करना, उसके बाद उस, उससे लोगों को प्रभावित करना कि अच्छा जैसे आपने कोई कर्म किया है उसके बारे में चर्चा हो रही है, क्या क्या बात है, इसने ये काम कर दिखाया, ये ये कर लिया, इसने, अ, यूपीएससी क्रैक कर लिया, ठीक है। तो ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं ना जिसके लोग भाई अप्रिशिएट करते हैं, अरे वाह वेरी गुड, ये ऐसा किया समाज, सोसाइटी, ठीक है? तो वो तो ऐसी ही है समाज, सोसाइटी, जब तक कुछ ऐसा बड़ा ना करो तब तक कहाँ, नहीं तो कोई पूछता भी नहीं है, ठीक है? तो उस तरह की सिचुएशन यहाँ पे मैं देख रही हूँ। प्लस आपके पास कोई अथॉरिटी, कंट्रोल और मैनिपुलेशन आता हुआ दिखाई दे रहा है। आप मैनिपुलेट कर रहे हो लोगों को, ये भी क्षमता आपके अंदर दिखाई दे रही। अगर आपने इसमें टैप इन नहीं किया था ना कि मैं मैनिपुलेटिव भी हूँ, तो आप समझ जाओगे इस समय पे कि हाँ रे मैं तो मैनिपुलेटिव भी हूँ, मैं मैनिपुलेट भी कर लेता हूँ, मैं लोगों को कंट्रोल भी कर लेता हूँ, मेरी सुनते भी हैं लोग और मैं निगोशिएट भी कर लेता हूँ। मतलब यहाँ पे जो पर्सनालिटी ना, बहुत हाई एनर्जी है यहाँ पे। ये इंसान से बच के रहना, मतलब आपसे आपसे बच के रहना पड़ेगा। मतलब लाइक आप नेगोशिएट भी अच्छा कर लेते हो, ठीक है, मैनिपुलेट भी अच्छा कर लोगे, कंट्रोल भी करोगे लोगों को, और वो उस, उस तरह की अथॉरिटी भी अपने पास रखोगे। तो ये एक बहुत ही पावरफुल एनर्जीज़ हैं यहाँ पे, मैं कहूँगी। ये, ये मामूली छोटी मोटी एनर्जीज़ यहाँ नहीं आई है। और मैजिशियन का कार्ड आना मतलब आप ये सब में निपुण हो, ये सब कर सकते हो मतलब, ठीक है। आइए देखते हैं। Universe please guide. Seduction, ऐसे भी मैनिपुलेट करके काम निकाल सकते हैं। हम्म। <laughs> समझ रही हूँ मैं ये सिडक्शन का कार्ड क्यों आया अलग से आपके लिए। सेलिब्रेटिंग, यस, कोई तो सक्सेस है जिसको आप सेलिब्रेट करने वाले हो, कुछ तो अचीव कर रहे हो। और यहाँ पे आपके लिए divine advice, sorry create divine and create, वो क्या बात है, मतलब अपने रचयिता खुद बनो भाई, जिसको अपने पर विश्वास है वो अपना जीवन पलट के रख देगा, ठीक है। सेलिब्रेशन तो ही है, सक्सेस तो है ही है, ठीक है। और आपको पता भी है मुझे कैसे किसको मैनिपुलेट करके कैसे अपना काम निकलवाना या करना है, तो इसमें भी आप बहुत माहिर दिखाई दे रहे हो। प्लस एक डिवाइन पावर आपके साथ कनेक्ट दिखाई दे रही है जो आपकी मदद कर रही है। और आप भी कर्म करने से पीछे नहीं, आप अपनी कहते हैं ना, अपनी सक्सेस खुद लिखो, अपना भाग्य खुद लिखना। यहाँ पे वो है कि मुझे क्या चाहिए मैं उसे खुद लिखूंगा कि मुझे ये चाहिए और मुझे वो चीज़ मिल रही है, ठीक है। और वो तभी है जब आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस है, वो will power है, ठीक है, और उस कर्म करने का एक्शन लेने की करेज है कि मैं कर लूँगा, मुझे पता है। तो वो सब कुछ मैजिशियन में पाया जाता है और वो, वो सब कुछ आप करते हुए मुझे दिख रहे हो, ठीक है। आइए देखते हैं। यहाँ एक प्रतीक्षा है, यहाँ एक पेशेंस है। अगर हमको कुछ यहाँ पे तपन है कि मुझे अगर वो चाहिए तो मैं उसके लिए कुछ भी करूँगा, ठीक है, उसके लिए मुझे जितना भी पेशेंस रखना पड़े उस चीज़ को पाने के लिए मैं रखूँगा और मैं उस चीज़ को पाऊँगा। तो वो एनर्जी यहाँ पे मुझे ज़्यादा दिखाई दे रही है, मेल एनर्जी ज़्यादा आई भी। Psychic services, okay, divine connection, तभी डिवाइन कनेक्शन महसूस हुआ था। Fine and oracle, okay, attachment, power से अटैचमेंट, ओके, दो कार्ड उड़ के आए हैं, अबंडेंस एंड नहीं लेंगे। यहाँ पे दो तीन कार्ड थे, ठीक है। बॉटम की एनर्जी देख सकते हैं, द ग्रेट कम्बल। क्यों चीज़ें दरारें आ रही, क्यों चीज़ें टूट रही, मतलब यहाँ पे चाहिए कि पुरानी चीज़ों को छोड़ दो, ठीक है। Sagittarius नहीं छोड़ पा रहे हो, अटैचमेंट है पर छोड़ दो, अब वो चीज़ आपको सर्व नहीं करती, वो आपके लायक नहीं है, ठीक है। उन चीज़ों को ख़त्म करो, ठीक। और आपको समझ में नहीं आ रहा आगे कैसे बढ़ूँ, क्योंकि अगर आप ये अटैचमेंट नहीं छोड़ोगे तो आने वाली अबंडेंस से आप कह सकते हैं ना, वो नसीब नहीं होगी या उसमें डिले होगा अबंडेंस मिलने में आपको। तो जितनी जल्दी अटैचमेंट है ना, जो पास की चीज़ें हैं, जो पुरानी चीज़ें हैं, ठीक है, जिनमें दरारें आ चुकी हैं, वो सर्व नहीं करी। मतलब एक बार दरार आ गई, जैसे रिश्तों में होता है, एक बार दरार आ गई तो उस दरार को भरना बहुत मुश्किल होता है, या चीज़ों को ट्रस्ट में दरार आ गई तो वो चीज़ों को आप वापस से नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये दरार पहली बात तो आनी नहीं चाहिए, और आ रही है तो फिर इन्हें फिक्स करने के बारे में सोचना चाहिए। पर यकीन मानो एक बार आ जाती ना तो फिर पहले जैसी चीज़ें नहीं हो सकती, राइट। और यहाँ पे ये जो आपका कार्ड आया है, इससे मुझे दिखाई दे रहा है ओल्ड अटैचमेंट, पुरानी चीज़ों से अटैच हो अभी भी, एक्स से अटैच हो अभी भी, या किसी चीज़ को छोड़ नहीं पा रहे हो। सबसे पहले तो मुझे ऐसा लगता है कि आप कोई टैरो रीडर भी हो सकते हो, या फिर हो सकता है आपको एक साइकिक सर्विस की ज़रूरत है जिसमें आप खुद एक टैरो रीडिंग लो या ओरेकल्स कार्ड की रीडिंग लो। ये ओरेकल्स कार्ड इन्हें कहते हैं, ठीक है। जो सबसे नीचे ये डेक है ना, इसे टैरो डेक कहते हैं। और ये जो आप कहोगे ना ओरेकल क्या होता है, ओरेकल कार्ड्स ये होते हैं, ठीक है। या आपको भविष्य अपना जानो, ठीक है। तो कोशिश करिए आप कोई साइकिक सर्विसेज ले सकते हो कि मैं बताइए क्या करूँ, मैं किसी सिचुएशन में फंसा हूँ और पास्ट को मैं भूल नहीं पा रहा हूँ, ठीक है, और आने वाली अबंडेंस से मैं वंचित हूँ, मैं क्या करूँ। तो कोशिश करिए इन सबको छोड़ने की कोशिश करिए जितना हो सके, पास्ट की चीज़ों को, अटैचमेंट होना ही नहीं, रखना ही नहीं किसी चीज़ से, ये मेरा ये मेरा कहीं चला ना जाए, ठीक है, ये नहीं करना है आपको, ठीक। और इसके लिए जैसे मैंने बोला आप सर्विसेज भी ले सकते हो। आपके लाइफ में बहुत सारी अबंडेंस है जो वेट कर रही है, और ये बट अबंडेंस ऐसे ही ईश्वर फ्री में आपको नहीं बांट रहा है, ये अबंडेंस आप अपने जीवन में खुद से क्रिएट कर रहे हो। आपके लिए क्रिएट का कार्ड है, आप मैजिशियन हो, आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ पे आपको टैप इन करना है, इस एनर्जी को छोड़ देना है, अपनी पावर, अपनी कुर्सी, आप अपना अपना एक्स पार्टनर या ये ये जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं जिनसे अटैच है, अटैचमेंट। देखो अभी कलयुग में हो तो इन सब चीज़ों से अटैचमेंट लोग कहते भी रखो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, इसकी चाह रखना ठीक है, बट उन चीज़ों को मैं किसी को दूँगा नहीं, या ये ये सिर्फ मेरा है, ठीक है। तो ये सारी जो एनर्जीज ना, ये बहुत नेगेटिव एनर्जी आपको अंदर से खोखला कर देगी, बस ज़्यादा से ज़्यादा और कुछ नहीं करेगी, खोखले हो जाओगे, ठीक है। तो ये करना छोड़ दो, अटैचमेंट जितनी भी है सबको लेट गो करो, कोशिश करिए लेट गो। दिसंबर का मंथ Let go का है आपके लिए, ठीक है। अच्छा, एक्सपेंसेस भी हो सकते हैं काफ़ी इस मंथ में, एक्सपेंसेस भी काफ़ी हो सकते हैं। तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.